Hello my dear Shemrockites, how are you all? हम्म, आप सब कैसे हो बोलो मुझे। अच्छा, बहुत अच्छे हो, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। हाँ, सो my dear Shemrockites, अभी हम लोग क्या करने वाले हैं? हम्म, आप लोग जानते हो? ओके, मैं बताती हूँ। अभी हम लोग बहुत इंटरेस्टिंग एक एक्टिविटी शीट करेंगे। हाँ, तो इसीलिए आप लोग जल्दी से
शेम अक्षर बुक और उसके साथ साथ पेंसिल, इरेजर और क्रेयॉन्स लेकर तैयार हो जाओ।
ओके, आप लोग तैयार हो गए? हाँ, वेरी गुड।
अभी आप लोग शेम अक्षर बुक के 3939 नंबर पेज ओपन कर लो।
ओपन कर लिए? हाँ, तो देखो ऐसे एक एक्टिविटी शीट दिख रहे हो, है ना? हाँ, ये देखो यहाँ पे बहुत सारे चीजों का चित्र है, है ना? हाँ, और यहाँ पे बहुत सारे वर्ण भी है। हम्म, तो सबसे पहले आप लोग मुझे बोलो ये क्या है? डमरू। और ये टब। और ये क्या है? ढक्कन। वेरी गुड। और ये क्या है? ठप्पा। हम्म, अभी देखो यहाँ पे ये कौन सी वर्ण है? ट। और ये ठ, ये ड है और ये हम्म वेरी गुड ठ। अभी हम लोगों को क्या करना है? देखो वर्णों से संबंधित चित्रों को पहचानना है और उसी चित्रों को उसी वर्ण का रंग भरवाना है। हम्म, यानी कि कलर करना है। तो देखो ये क्या है? डमरू। और डॉ से डमरू होते हैं, है ना? हाँ, तो देखो डॉ कहाँ पे लिखा हुआ है? ये रहे डॉ। हम्म, डॉ कौन सी कलर की क्रेयॉन से लिखा हुआ है? ब्राउन। तो चलो ब्राउन कलर की क्रेयॉन ले लो आप लोग। लेकर देखो यहाँ पे ये डमरू को कलर कर लो। हम्म, वेरी गुड, बहुत अच्छे। ये देखो मैं तो कलर कर रही हूँ, आप लोग करो। हम्म, वेरी गुड। देखो मेरा ऑलमोस्ट हो गए। हम्म, बहुत ध्यान से कलर करना है, डमरू से कलर बाहर नहीं निकालना चाहिए। ये देखो मैंने यहाँ पे डमरू के चित्र कलर कर ली। आप लोगों का हो गए? हाँ, वेरी गुड। तो मेरे साथ साथ एक बार बोलो, डॉ से डमरू। हम्म, वेरी गुड। अभी देखो ये तो टब है। हाँ, ट से टब होते हैं, है ना? हाँ, तो देखो यहाँ पे ट कहाँ पे लिखा हुआ है? ये रहे ट। हाँ, और ब्लू कलर की क्रेयॉन से लिखा हुआ है, है ना? तो चलो ब्लू कलर की क्रेयॉन ले लो, लेकर ये टब को कलर कर लो ब्लू क्रेयॉन से। हाँ, बहुत अच्छे, ऐसे ही कलर करो। हाँ।
कलर यहाँ पे ये टब से बाहर नहीं निकालना चाहिए। हाँ ये देखो, मैं कैसे कर रही हूँ, आप लोग भी करो। हम्म वेरी गुड। ये देखो, मैंने यहाँ पे टब कलर कर ली, आप लोग भी कर लो। हम्म तो देखो ट से टब, है ना? हाँ अभी देखो ये तो ढक्कन है। हाँ और ढक्कन ये जो शब्द, ये शब्द कौन से वर्ण से शुरू होते हैं? हाँ ढ से। तो देखो ये रहे ढ, ऑरेंज कलर की क्रेयॉन से लिखा हुआ है ना? हाँ तो ऑरेंज कलर की क्रेयॉन ले लो, लेकर यहाँ पे ये ढक्कन के चित्र कलर कर लो ऑरेंज क्रेयॉन से। हम्म वेरी गुड। ये देखो मैं कैसे कर रही हूँ। हम्म ये देखो मेरा यहाँ पे कलर हो गए। हाँ आप लोगों का हो गए। हाँ वेरी गुड। तो मेरे साथ साथ बोलो, ढ से ढक्कन। हाँ अभी देखो ये क्या है? ठप्पा। ठ से ठप्पा, है ना? तो देखो ठ पर्पल कलर की क्रेयॉन से लिखा हुआ है। तो चलो पर्पल कलर की क्रेयॉन ले लो, लेकर ठप्पा के चित्र कलर कर लो। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे। ऐसे ही कलर कर लो पूरे चित्र को। हाँ वेरी गुड। ये देखो मेरा यहाँ पे ऑलमोस्ट पर्पल कलर हो गए। हम्म आप लोग दिखाओ मुझे। हाँ वेरी गुड। ऐसे ही आप लोग कलर कर लो। हम्म ये देखो मेरा यहाँ पे कलर हो गए। हाँ आप लोगों का हो गए। तो मेरे साथ साथ बोलो, ठ से ठप्पा। हम्म वेरी गुड। तो देखो यहाँ पे हम लोग क्या किए, वर्णों से संबंधित चित्रों को पहचाने और उसी चित्रों को उसी वर्णों का रंग भरवाए, है ना? हाँ अभी देखो हम लोग यहाँ पे एक्टिविटी करेंगे। ये कौन है बोलो मुझे? डकिया। हाँ और ये क्या है? डक बक्स। हाँ और ये सब क्या है? खत। हाँ वेरी गुड। तो अभी यहाँ पे देखो कौन कौन से वर्ण लिखा हुआ है डक बक्स में। ड, फिर ट, हाँ और ये ढ है, और ये ठ, और ये न। हम्म अभी हम लोगों को इन वर्णों को सही क्रम में लिखना है इन खत के ऊपर। हाँ तो चलो सब लोग पेंसिल ले लो। सबसे पहले हम लोगों को कौन सी वर्ण लिखना है? तो। हाँ तो चलो मेरे साथ साथ लिखो। ऐसे एक खड़ी रेखा और यहाँ से ऐसे एक रेखा और मात्रा तो। फिर टो के बाद ठ लिखो, खड़ी रेखा ऐसे घुमाकर मात्रा ठ हो गए। ठ के बाद ड। हम्म तो ड कैसे लिखना है? छोटी सी खड़ी रेखा यहाँ से ऐसे घुमाकर ऐसे घुमाकर मात्रा ड। ड के बाद ढ। हाँ लिखो मेरे साथ साथ, छोटी सी खड़ी रेखा यहाँ से ऐसे घुमाकर मात्रा ढ। ढ के बाद न। तो चलो न लिखो।
ऐसे एक रेखा, फिर एक खड़ी रेखा और मात्रा न। हम्म तो मेरे साथ साथ और एक बार बोलो। ट, ठ, ड, ढ, न। हम्म वेरी गुड। तो देखो यहाँ पे हम लोग इन वर्णों को सही क्रम में लिखे, है ना? हाँ। सो my dear शेमरॉकाइट्स, अभी तो आप लोग बहुत इंटरेस्टिंग एक एक्टिविटी शीट किए हो, है ना? हाँ। अभी क्या करना है, ये एक्टिविटी शीट के एक फोटो गूगल क्लासरूम में सबमिट करने के लिए मम्मी या पापा किसी को रिमाइंड करना है। हाँ, ओके। सो my dear शेमरॉकाइट्स, आज के लिए इतना सा ही। हाँ, so bye bye for now, see you soon.